नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, बहुत सारे पुरुषों में यह कंप्लेंट हमें देखने को मिलती है, जो उनका वीर है, जो उनका सीमन है, वह पतला हो गया है, पानी जैसा पतला हो गया है। क्या ये कोई प्रॉब्लम्स है? क्या इसके लिए हमें ट्रीटमेंट लेने की आवश्यकता होती है? क्या आगे चल के हमें बच्चे होने में प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है? क्या वीर पतला क्यों हो जाता है? यह समस्या हमें क्यों देखने को मिलती है? क्या यह प्रॉब्लम्स को हम ठीक कर सकते हैं? क्या होम्योपैथिक में कौन कौन सी दवाएँ आती है जिसकी मदद से हम वीर को गाढ़ा कर सकते हैं? मर्दानगी का सबूत वीर का गाढ़ा होना होता है। यदि आपका वीर गाढ़ा है तो यह बहुत ही अच्छी बात है। यदि आपका वीर पतला हो गया है तो यह मर्दानगी का सबूत नहीं है। मर्दानगी का सबूत वीर का गाढ़ा होना होता है। क्या इसे हम होम्योपैथिक दवाओं से ठीक कर सकते हैं? आज के इस वीडियो में मैं आपको इसकी पूरी जानकारी दूँगा, तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिएगा। मेडिसिन की जानकारी दूँगा जो बिना साइड इफेक्ट्स की आपकी प्रॉब्लम्स को यह ठीक कर सकती है। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें, मेडिसिन को अच्छी तरह से समझें, मेडिसिन का यूज करके अपनी प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से ठीक करें। तो चलिए देर न करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं, यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में जरूर शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, बात कर रहे थे हम सीमन के बारे में, वीर्य के बारे में। वीर्य का पतलापन क्या होता है? वीर्य का पतलापन कई कारणों की वजह से हो जाता है। यंग एज में अत्यधिक मास्टरबेशन के कारण वीर्य में पतलापन हमें देखने को मिलता है। एक ही समय में अत्यधिक मात्रा में मास्टरबेशन के कारण व्यक्ति में वीर्य का पतलापन हमें देखने को मिलता है। यंग एज में व्यक्ति बहुत ज्यादा मास्टरबेशन करता है, एक ही समय में एक से अधिक मास्टरबेशन के कारण वीर्य में पतलापन हमें देखने को मिलता है। एज फैक्टर भी बहुत ही ज्यादा मायने रखता है। यदि एज के अनुसार वीर्य में पतलापन हमें देखने को मिलता है, यदि आप बहुत ज्यादा मास्टरबेशन करते हैं तो धीरे धीरे करके आपका वीर्य जो है पतला हो जाता है। वीर्य जब पतला हो जाता है तो व्यक्ति में शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी, बहुत ज्यादा वीकनेस हमें देखने को मिलती है। उन्हें सीमन हल्का हल्का डिस्चार्ज होते ही रहता है। उन्हें धात की प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलती है। यह प्रॉब्लम्स वीर्य के पतलेपन होने के कारण हमें देखने को मिलती है। जिन व्यक्ति का वीर्य पतला होता है उसमें स्पर्म काउंट कम होने के चांसेस सबसे ज्यादा हमें देखने को मिलते हैं। वह बच्चा पैदा करने की जो क्षमता है धीरे धीरे करके उनकी लॉस होने लगती है। यदि उनकी यह क्षमता लॉस हो जाती है, बच्चा यदि होता नहीं है तो तरह तरह के सवाल पुरुषों में उठाए जाते हैं और पुरुषों में ही यहाँ सबसे ज्यादा प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलती है। आज की इस वीडियो में हम जो बात कर रहे हैं मेडिसिन के बारे में, काफी इफेक्टिव है, बिना साइड इफेक्ट्स के आप इस प्रॉब्लम्स को ठीक कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं मेडिसिन की तरफ कि किन होम्योपैथिक दवाओं से इस समस्या को हम ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, मेडिसिन का जो डोज होता है, मेडिसिन का जो रिपीटेशन होता है, वह सबसे ज्यादा मायने रखता है। इस बात को आपको विशेष ध्यान रखना है, मेडिसिन को अच्छी तरह से समझना है, कुछ परहेज आपको अवश्य करने होते हैं।
पहले नंबर पे हम बात करें तो सबसे पहले नंबर पे आता है दोस्तों जिनसन। जिनसन आयुर्वेदिक में और होम्योपैथिक में बहुत ही फ़ेमस मेडिसिन है। होम्योपैथिक में यहाँ मदर टिंचर फॉर्म में आती है, मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूँ, आप इसे अच्छी तरह से देख लीजिए। इनमें एंटीऑक्सीडेंट की प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है और यह वीर्य को गाढ़ा करने में बहुत ही अच्छा काम करती है। इस मेडिसिन का यूज़ मदर टिंचर फॉर्म में किया जाता है। एक कप पानी में 20 बूंद सुबह 20 बूंद दोपहर में 20 बूंद रात में कंटिन्यू कम से कम तीन से चार महीने तक इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों अश्वगंधा का मदर टिंचर। इनमें एंटीऑक्सीडेंट की प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है। यह इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, हमारे स्पर्म काउंट को बढ़ाता है। इसका यूज़ मदर टिंचर फॉर्म में किया जाता है। इसका यूज़ आपको एक कप पानी में 20 बूंद सुबह 20 बूंद दोपहर में 20 बूंद रात में कंटिन्यू कम से कम छह महीने तक इस मदर टिंचर का फॉर्म का यूज़ किया जाता है। तो जो हमारा सीमन है, जो हमारा स्पर्म है, वह धीरे धीरे करके गाढ़ा होने लगता है। पर हमें मास्टरबेशन नहीं करना चाहिए, इसका हमें प्रिकॉशन रखना चाहिए। नेक्स्ट आता है दोस्तों टेस्टिस सिकाटी। टेस्टिस सिकाटी थ्री एक्स में टैबलेट फॉर्म में यूज़ की जाती है। मैं पिक्चर लगा देता हूँ, आप देख लीजिए। दो गोली सुबह, दो गोली दोपहर में, दो गोली रात में, मीठी गोली है, चूस के खाना है। यह तीन मेडिसिन कंटिन्यू वीर को गाढ़ा करने के लिए इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। जिन पेशेंटों को मोटिलिटी रेट कम है, स्पर्म काउंट उनके कम है, तो वह इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। जिन व्यक्ति को धातु रोग की प्रॉब्लम्स है, उनका वीर जो है पानी जैसा पतला हो गया है, तो इस मेडिसिन, तीनों मेडिसिन को साथ में यूज़ किया जाता है। परहेज की बात करें तो खटाई का परहेज आपको करना है, खटाई साथ में नहीं लेना है, नॉनवेज और अल्कोहल का सेवन आपको नहीं करना है, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। तो इन तीन मेडिसिन का आप यूज करें, आपकी प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। यदि आपको सेक्सुअल रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम्स है, यदि आप ऑनलाइन कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी जानकारी दी गई है। स्क्रीन में अपना व्हाट्सएप नंबर दे देता हूं, आप हमसे भी ऑनलाइन कंसल्ट कर सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।